ratan tata किसी पहचान के मोहताज नहीं है। टाटा ग्रुप के पूर्व चेयरमैन ratan tata का आज अस्सीवां जन्मदिन है। टाटा ग्रुप के अंडर सौ से ज्यादा कंपनी आती हैं। टाटा की चाय से लेकर पांच स्टार होटल तक, सुई से लेकर स्टील तक, लखटकिया नैनो कार से लेकर हवाई जहाज तक सब कुछ मिलता है। ratan tata का नाम आज भले ही भारत के बड़े बिजनेस टाइकून के रूप में लिया जाता है, लेकिन एक समय ऐसा था जब वह भी एक सामान्य छात्र थे। उन्होंने अपनी आदतों और विचारों की वजह से एक सामान्य छात्र से बिजनेस टाइकून तक का सफर तय किया। आज हम आपको ratan tata के दस ऐसे विचारों के बारे में बताने जा रहे हैं जो आपकी सोच बदल देंगे। ratan tata से जुड़ी कुछ खास बातें। ratan tata के लिए काम का मतलब पूजा करना है। उनका कहना है कि काम तभी बेहतर होगा जब आप उसकी इज्जत करेंगे। टाटा चेयरमैन की सबसे बड़ी खासियत है उनका हमेशा शांत और सौम्य रहना। वे अपने साथ कंपनी के छोटे से छोटे कर्मचारी से भी प्यार से मिलते हैं, उनकी जरूरतों को समझते हैं और उनकी हर संभव मदद करते हैं। दिग्गज अरबपति ratan tata कहते हैं कि आपको किसी काम में सफलता पाना है तो उस काम की शुरुआत भले ही आप अकेले करें, लेकिन उसे बुलंदियों पर पहुंचाने के लिए लोगों का साथ जरूरी है। साथ मिलकर ही दूर तक चल सकते हैं। ratan tata को जानवरों, खासतौर पर स्ट्रेट डॉग्स से खासा लगाव है। वे कई गैर सरकारी संगठनों और एनिमल शेल्टर्स को दान भी करते रहते हैं। ratan tata आर्थिक तंगी से जूझने वाले छात्रों को भी मदद देने में आगे हैं। उनका ट्रस्ट ऐसे छात्रों को स्कॉलरशिप देता है। ऐसे छात्रों को J N Tata endowment, sir ratan tata scholarship और टाटा स्कॉलरशिप के जरिए मदद दी जाती है। ratan tata के दस विचार। हम लोग इस दुनिया में केवल एक मोबाइल के रिचार्ज की तरह है जो अपनी वैलिडिटी के बाद समाप्त हो जाएगा। हम सभी की वैलिडिटी है। यदि हम भाग्यशाली रहे तो कम से कम पचास साल तो जिएंगे ही। इन पचास सालों में केवल दो हजार छह सौ वीकेंड्स होते हैं। क्या तब भी हमें केवल काम ही काम करने की जरूरत है? जीवन को इतना भी कठिन मत बनाइए कि खुशियां आपसे दूर रहें। दूसरों की नकल करने वाले व्यक्ति थोड़े समय के लिए सफलता तो प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन वे जीवन में बहुत आगे नहीं बढ़ सकते हैं। तुम्हारी गलती सिर्फ तुम्हारी है, तुम्हारी असफलता सिर्फ तुम्हारी है। किसी को इसका दोष मत दो। अपनी इस गलती से सीखो और जीवन में आगे बढ़ो। अच्छी पढ़ाई करने वाले और कड़ी मेहनत करने वाले अपने दोस्तों को कभी मत चिढ़ाओ। एक समय ऐसा आएगा जब तुम्हें उसके नीचे भी काम करना पड़ सकता है। कोई भी लोहे को नष्ट नहीं कर सकता, लेकिन इसकी खुद की ही जंग इसे नष्ट कर देती है। इसी तरह एक व्यक्ति को कोई भी नष्ट नहीं कर सकता है, लेकिन खुद की मानसिकता उसे बर्बाद कर सकती है।
हम लोग इंसान हैं, कोई कम्प्यूटर नहीं, इसलिए जीवन का मजा लीजिए, इसे हमेशा गंभीर मत बनाइए। मैं सही फैसले लेने में विश्वास नहीं करता, मैं फैसले लेता हूं और फिर उन्हें सही साबित कर देता हूं। अगर लोग आप पर पत्थर मारते हैं तो उन पत्थरों उपयोग अपना महल बनाने में कर लें। आप हमेशा जिस चीज को सही मानते हैं उसके साथ डट कर खड़े रहे और जहां तक संभव हो निष्पक्ष बने रहें। आपका जीवन उतार चढ़ाव से भरा हुआ होता है, इसकी आदत बना लो। ratan tata को भारत सरकार की ओर से सन 2000 में पद्मा भूषण और 2008 में पद्मा विभूषण से सम्मानित दिया गया। यह सम्मान देश के तीसरे और दूसरे सर्वोच्च नागरिक सम्मान में से एक है। ऐसी ही मोटिवेशनल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।